जय माता दी मित्रों, आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम बात कर रहे हैं 17 जुलाई शुक्रवार के राशिफल के बारे में। जानेंगे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक का हाल। सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। 17 जुलाई शुक्रवार को श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि रहेगी। रोहिणी नक्षत्र शाम आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इस दिन वृद्धि योग में चंद्रमा वृषभ राशि से गोचर करेंगे। सूर्योदय का समय सुबह पांच बजकर चौंतीस मिनट पर और सूर्यास्त का समय शाम को सात बजकर उन्नीस मिनट रहेगा। इस दिन का शुभ समय सुबह सात बजकर सत्रह मिनट से आठ बजकर सत्रह मिनट और दोपहर बारह बजे से बारह चौवन तक रहेगा। अशुभ समय राहु काल का समय सुबह दस बजकर तिरतालीस मिनट से ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। राहु काल के समय में किसी भी नए व शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, 17 जुलाई शुक्रवार को गोचर में ग्रहों की स्थिति इस प्रकार बनेगी कि चंद्रमा और शुक्र वृषभ राशि में, मंगल मीन राशि में, शनि मकर राशि में, बृहस्पति केतु धनु राशि में, बुध राहु मिथुन राशि में और सूर्य कर्क राशि में रहेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जानकारी बताने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कमेंट में Om Nm Shivay जरूर लिखें और इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटी के बटन को भी दबा दें। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए दिन की शुरुआत बहुत ज्यादा बेहतरीन है, लेकिन आलस भी भरपूर रहेगा। कार्य क्षेत्र पर धन लाभ होगा और परिवार से भी सुख की प्राप्ति होगी। वृषभ राशि वालों का मन सुबह से ही किसी बात को लेकर प्रसन्न रहेगा। नई योजना से लाभ की प्राप्ति होगी। उत्तम वैवाहिक सुख प्राप्त होगा। मिथुन राशि वालों के इस दिन अनावश्यक खर्च बढ़ सकते हैं। जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें। यात्राओं में सावधानी रखें। कर्क राशि वालों के अधूरे काम बनते हुए दिखाई देंगे। रुका हुआ धन मिलने की उम्मीद है। काम में तरक्की होगी। सिंह राशि वालों को इस दिन करियर में बेनिफिट मिलेगा। नए निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी। संपत्ति सुख प्राप्त होगा, लेकिन मेहनत बढ़ेगी। कन्या राशि वालों के भाग्य में वृद्धि होगी। इनकम में इजाफा होगा और पारिवारिक सुख प्राप्त होगा। तुला राशि वालों को इस दिन सेहत की चिंता रह सकती है। फिजूल की भागदौड़ से बचें। फिजूल खर्चों पर रोक लगाएं। वृश्चिक राशि वालों के इस दिन नए संबंध बनेंगे। आय में वृद्धि होगी। दिन आपके लिए भाग्यशाली है। धनु राशि वालों के इस दिन वाद विवाद हो सकते हैं। उलझने रहेंगी। परेशानियों से मन भी परेशान हो सकता है। मकर राशि वालों की संतान की तरक्की होगी। आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। कुंभ राशि वालों को पारिवारिक जिम्मेवारियां पड़ सकती हैं। लापरवाही करने से आपको इस दिन बचना है। मीन राशि वालों को यात्राओं से लाभ होगा। शिक्षा और प्रेम संबंधों में लाभ की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Om Nm Shivay जरूर लिखें।